अब स्टार्ट करते हैं एक अपना नया सब्जेक्ट, ये है अपना एग्रो Forestry, Social Forestry और वाटर शेड मैनेजमेंट। अब इनमें तीनों अलग-अलग हैं तो इन्हें एक-एक करके करेंगे, क्योंकि ये तीनों एक साथ इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये आपस में काफ़ी इंटरलिंक्ड सब्जेक्ट हैं। तो इनमें पहला पकड़ लेते हैं अपना Social Forestry. इसका जो टर्म है क्या है, सोशल और Forestry. तो यहाँ से थोड़ा लिंक हो रहा है, Forestry का मतलब फॉरेस्ट, यानी कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो फॉरेस्ट एरिया में जो एप्लीकेशन कर रहा है, जो भी काम कर रहा है वो है Forestry. और सोशल का मतलब है सोसाइटी, सिविल सोसाइटी। तो आखिर Forestry का सोसाइटी से क्या लिंकेज है, यानी कि Social Forestry आखिर है क्या? तो अपना ये पूरा जो एक थीम है ये Social Forestry की, वो इसी के आसपास घूमेगी कि रिक्वायर क्यों है, हमने क्यों अडॉप्ट की। तो पहले तो अपने बेसिक कंसर्न आते हैं कि आखिर हमने ये Social Forestry जैसे सब्जेक्ट क्यों स्टार्ट किए, यानी कि इंडिया में Social Forestry क्यों स्टार्ट हुई। तो इसके पीछे पहला तो अपना रीजन ये है कि अपने पास जो फॉरेस्ट एरिया है वो काफ़ी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट पर प्रोजेक्ट लेके आ रही है, लेकिन फिर भी अपना जो फॉरेस्ट कवर वाला जो पार्ट है वो अपने 21% के आसपास से कभी ऊपर बढ़ नहीं पा रहा है। कितने में बढ़ रही है, यहाँ पर हजारों करोड़ का पैसा जा रहा है और ग्रोथ किस हिसाब से हो रही है, 0.02%, 0.03% इस टाइप की रेट से चल रही है। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन है कि इंडियन जो फॉरेस्ट है उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, लोग हैं उनकी रिक्वायरमेंट है। आप या तो बोलते हैं कि या तो नीके दो नहीं तो नागे दोगे। वैसे ही है कि आप या तो उन्हें लीगल तरीके से उनको जो रिक्वायरमेंट है वो सप्लाई करो, अगर आप लीगल नहीं दोगे तो फिर वो इलीगल तरीके से फॉरेस्ट ट्रीज को कट करेंगे और फिर ब्लैक मार्केट में बेचेंगे। तो इस टाइप से जो उनकी रिक्वायरमेंट है उन्हें तो आपको फुलफिल करना ही पड़ेगा। तो Social Forestry है उसके पीछे एक बेसिक एम यही था कि अगर हमें फॉरेस्ट को बचाना है तो फॉरेस्ट से रिलेटेड जो रिसोर्सेज हैं वो लोगों के पास पहुंचाने पड़ेंगे। जब लोगों को जो चाहिए वो उन्हीं के घर के आसपास उग रहा होगा तो वो जंगल तक काटने नहीं आएँगे। दूसरा, अगर मार्केट में जो डिमांड सप्लाई का गैप है वो अगर बहुत ज़्यादा नहीं होगा तो उसके प्राइस ज़्यादा राइज नहीं होंगे, तो कोई दुश्मनी नहीं लेने आएगा हमारे यहाँ जंगल में काटने के लिए। तो ये वजह थी कि हमने Social Forestry प्रोग्राम शुरू किया। इसे ध्यान से सुने क्योंकि इसका एग्रो Forestry से जो दो, दोनों में जो कंटेक्चुअल जो डिफरेंस आएगा उसका थोड़ा आपको कंफ्यूजन कर सकता है। तो पहले अपन को बेसिक एम समझ में आया कि अपने को जंगल के बचाना था।
अब टाइम के साथ अपने जो अदर ऑब्जेक्टिव थे वो भी जुड़ते गए, जैसे कि क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, तो हम लोग चाहते थे कि कार्बन सिंक हो, या जैसे आपने सुना हो कि सिक्किम है उसने अपने आप को जीरो कार्बन इकोनॉमी बना लिया। अब उसने जीरो कार्बन कहाँ से बना लिया? क्या उसने फॉरेस्ट एरिया बना बढ़ा दिया? मतलब उसने पेड़ लगाए, Social forestry प्रोग्राम चालू किया और उनका जो टोटल जितना भी इमिशन था उससे ज़्यादा का उन्होंने कार्बन सिंक के लिए ट्री लगा दिए। तो इस टाइप की जो ग्लोबल वार्मिंग वाले जो इशू चल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको टैकल करने के लिए आप इस टाइप के Social forestry जैसे प्रोग्राम लेके आए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगें और ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन का सिंक हो। कभी-कभी हमारा एक ऑब्जेक्टिव जॉब क्रिएशन भी होता है, जैसे नरेगा में हम जॉब दे रहे हैं क्योंकि लोकल एरिया पे जॉब तो हमारी गवर्नमेंट की ही वर्क है। अब लोगों को काम कैसे दें? तो एक काम करो, पेड़ लगा देंगे, हमारा भी काम ऑब्जेक्टिव फुलफिल होगा और क्योंकि लोग जो हैं वो पहले एक बार पेड़ लगाने के टाइम पे काम करेंगे, फिर पेड़ों की कटाई के टाइम पे काम करेंगे, फिर वो जो पेड़ कटेंगे यानी कि जो वुड प्रोड्यूस होगा उससे जो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे वहाँ पर जॉब हो मिलेगा। तो इस टाइप से जो विलेज और कॉटेज इंडस्ट्री है उसको काफ़ी प्रमोट मिल जाता है। इससे अपन को जॉब क्रिएशन वाला ऑब्जेक्टिव भी है वो भी फुलफिल हो जाता है। अब जैसे कि मोदी जी आए, उन्होंने डबलिंग फार्मर इनकम बोल दिया, मतलब फार्मर की इनकम डबल करना है, तो आप कैसे करोगे? जो वो फार्म से ले रहा है, जो खेत में वो उगा सकता है, वो तो पिछले 20-30 साल से ले ही आ रहा है। आप उसको अगर कोई एक छोटा सा फार्म है जिससे वो दस हज़ार रुपये की क्रॉप लेता है, आप बहुत कुछ करके दस से बारह हज़ार या तेरह हज़ार रुपये तो कर सकते हो, लेकिन आप दस हज़ार से चालीस या पचास हज़ार पर नहीं ले आ सकते। वो बिल्कुल वैसी ही कि आपकी जो गाड़ी की स्पीड है अगर पचास से चल रही है तो आप वो पचास से पचपन या साठ पे तो ले आ सकते हो, पचास को डबल करके सौ पे नहीं ले आ सकते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ अल्टरनेटिव लेके आने पड़ेंगे। उन अल्टरनेटिव में एक Social forestry भी है, मीन्स हम उनके खेतों पे पेड़ लगवाएंगे जिनकी वैल्यूएबल टिम्बर प्रोड्यूस हो सके। इसके साथ साथ आपने कभी सुना होगा कि हिमालय में रन ऑफ की बहुत इशू चल रहा है, क्योंकि अगर वहाँ ज़्यादा रन ऑफ हो, मतलब जब बादल फटते हैं तो पानी अगर तेज़ी से बहेगा तो एक तो लैंडस्लाइड होती है, दूसरा जब वहाँ पर पानी एकदम जब आएगा तो जो प्लेन एरिया है वहाँ बाढ़ आ जाती है। तो हमें इस टाइप के रन ऑफ जैसे इशू को भी यानी कि वाटर शेड मैनेजमेंट को भी सॉल्व करने की ज़रूरत पड़ती है। और फिर यही सब चीज़ों को ध्यान में रख करके आजकल क्या करते हैं, जैसे ग्रीन हाईवे कॉरिडोर हो, ये पर्पज़ हमारा वही है, कौन सा, जीरो कार्बन इकोनॉमी तरफ को बढ़ने का, कि जो अपने हाईवे हैं वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन करते हैं, तो एक काम करो हाईवे के किनारे प्लांट लगा दो, प्लांट की एक बेल्ट बना दो। इससे क्या होगा कि इनका पॉल्यूशन जो है वो काफ़ी हद तक यही प्लांट की जो बेल्ट है वो एब्जॉर्ब कर लेगी। दूसरा अपन को बेनिफिट ये पड़ जाता है कि जब ये बेल्ट बनती है तो हाईवे में जो व्हीकल चल रहे हैं इनकी स्पीड काफ़ी अच्छी रहती है।
क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू है कि आसपास के जो जानवर हैं वो रोड पे आ जाते हैं। तो अगर इस टाइप की बेल्ट चलेगी तो जानवरों को रोड पे आने के लिए जगह नहीं देंगे, तो इस टाइप से आसानी से स्पीड बढ़ाई जा सकती है। अगर एक बार स्पीड बढ़ गई तो फिर हमारे पेट्रोल डीजल के जो, जो कंजप्शन रेट है वो भी गिरता है और एक्सीडेंट के रेट भी कम होते हैं। तो ये चीज़ें हैं। तो इस टाइप से हमारा green India mission green highway corridor है वो भी चल रहा है, तो वो भी इसी Social Forestry से लिंक है। और जैसे कि इंडस्ट्री की बात की जा रही है तो मैंने कई बार आपको शायद बताया होगा कि जब भी कोई इंडस्ट्री बनाई जाती है, खासकर जो पॉल्यूशन थोड़ी बहुत कर रही हो, उसके आसपास एक बड़ा सा जो एरिया होता है, जैसे कॉपर इंडस्ट्री है उसके आसपास एक बड़ा सा एरिया होगा, जैसे कि कोई कॉपर इंडस्ट्री है तो इस इंडस्ट्री के आसपास एक काफ़ी बड़ा एरिया होगा जिसमें हमने प्लांटेशन वर्क कर रखा होगा। ये प्लांटेशन क्या करेगा कि इस एरिया में जो भी अपनी इंडस्ट्री पॉल्यूशन फैला रही है वो यही प्लांटेशन उसे एब्जॉर्ब कर लेगी, साइड में पॉल्यूशन को फैलेगा नहीं। तो इस टाइप के जो इंडस्ट्रियल बफर जोन वगैरह हैं वहाँ पर भी हम प्लांटेशन कर रहे हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं अपने Social Forestry के अंडर कवर हो जाते हैं। तो पहले तो हमें Social Forestry का मतलब समझना होगा कि आखिर ये Social Forestry है क्या। जैसे मैंने बोला था कि Forestry मतलब फॉरेस्ट वालों का काम, सोशल मतलब सोसाइटी। तो ये एक्चुअली Forestry की प्रैक्टिस है फॉरेस्ट एरिया से बाहर, किसके लिए? लोगों की भलाई के लिए, रूरल और अर्बन जो कम्युनिटी है उसकी बेनिफिट के लिए। अब यहाँ पर अपना एक जो क्वेश्चन आता है वो है कि ये Social Forestry टर्म किसने दिया। इसे जो अपने पहली क्लास थी उसमें भी डिस्कस कर चुके थे, लेकिन वहाँ के यहाँ के में एक फ़र्क है, आप अपने नोट्स में थोड़ा चेंज कर लें। पहला है कि Social Forestry टर्म किसने दिया, तो ये हमने पहले भी पढ़ा था कि वेस्टोवी ने दिया। कब दिया था इन्होंने? ये दिया था लगभग 1966 के आसपास। अब जो आपको अपने नोट्स में इम्प्रूव करना है वो सुनो। वेस्टोवी भाई साहब ने ये टर्म तो दे दिया, कब? इस टाइम पे। तो दुनिया में पहली बार टर्म किसने दिया, ये कई बार पूछा जा चुका है। लेकिन इन्होंने ये टर्म तो इस टाइम पे दिया, लेकिन उसके बाद 1970 के टाइम पे इंदिरा गांधी जी ने एक कमीशन बनाया था जिसे बोलते हैं नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। इस कमीशन का काम था कि इंडियन एग्रीकल्चर के क्या इशू हैं उनको कैसे सॉल्व किया जाए, उसके ऊपर रिपोर्ट देना। तो ये कमीशन बना था 70 में, इसने 76 में इसने अपनी रिपोर्ट दी थी। दोनों डेट याद रखो, 70 में बना, 76 में इसने अपनी रिपोर्ट दी। जब ये कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी तो उसने उसमें रिकमेंडेशन किया था कि इंडिया में Social Forestry प्रोग्राम को प्रमोट करने की ज़रूरत है।
तो इंडिया में अगर Social Forestry टर्म की बात की जाए तो सबसे पहले जिसने टर्म यूज किया या जिस रिपोर्ट में सबसे पहली बार टर्म यूज किया गया वो थी अपनी नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की रिपोर्ट। ये भी कई बार पूछा जा चुका है कि ये कब बना, और ये भी पूछा जा चुका है कि इंडिया में फर्स्ट टाइम या first time Social Forestry term किसने यूज किया। उनने ये तो नहीं पूछा कि इंडिया या वर्ल्ड में, लेकिन ऑप्शन में सीधा एनसीए दे रखा है। इसको शॉर्ट में वो लिख देते हैं national commission on agriculture NCA. तो ये तीनों चीजें याद रखना है। अब Social Forestry पर बात करते हैं कि आखिरी Social Forestry है क्या। Social Forestry तो समझ में आ गया कि Forestry की जो एक्टिविटीज है उन्हें फॉरेस्ट एरिया के हमें बाहर करनी है, लेकिन जब बाहर करते हैं तो उसके कुछ पैटर्न होते हैं, अलग-अलग होते हैं। जैसे उनमें से एक आता है अपना फार्म Forestry। फार्म Forestry मतलब जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फार्मर से बोल रहा है कि एक काम करो, आप डबलिंग इनकम करनी है, आप हमारी जो नर्सरी है, इनका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की एक विंग है, social forestry wing, social social forestry wing, तो इसकी होती है नर्सरी। तो ये फार्मर को बोलते हैं कि हमारी नर्सरी से तो मुफ्त में प्लांटेशन लेके जाओ या पाँच पाँच दस दस रुपए की प्लांटेशन लेके जाओ। तो फार्मर यहाँ से प्लांटेशन लेके जाता है और उसका जो फार्म है उसकी वो बाउंड्री पे प्लांटेशन कर देगा, ठीक है। तो इस टाइप से हम जो Forestry की एक्टिविटी जो फार्मर है उसके फार्म पे करवा रहे हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे, Social Forestry यानी कि फार्म Forestry। तो इसको एक सेपरेट नाम दे रखा है, वो है फार्म Forestry। अब आप इसे थोड़ा कंफ्यूजन हो सकते हो कि Social Forestry और फिर एग्रो Forestry में डिफरेंस क्या है। मैं जस्ट यहाँ थोड़ा बताऊंगा, फिर मेन मुद्दा अपन डिस्कस पूरा एग्रो Forestry के चैप्टर में ही करेंगे। जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपको दोनों चीज़ों को समझने में आसानी जाएगी। अगर प्रैक्टिकली बोला जाए तो दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, बस इतना है कि ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दे देता है तो वो जिस टाइटल से जो तमगा लगा के देता है वो Social Forestry की बोल के दे देता है, और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट देता है तो वो एग्रो Forestry के नाम से देता है। कुछ लोग जो Forestry के फील्ड में काफ़ी जो एक्सपीरियंस लोग हैं, जब उनसे पूछ लोगे तो वो कुछ एक अपनी डेफिनेशन बना के दे देते हैं। वो बोल देंगे कि जैसे कि अगर एग्रो Forestry है जिसमें एग्रीकल्चर क्रॉप है आपकी है और उसी के बीच में ट्री प्लांटेशन लग रखी है, तो एग्रो Forestry मतलब ट्री और एग्रीकल्चर के कंपोनेंट एक साथ मिक्सअप में है। जबकि अगर हम फार्म Forestry की बात करें तो इसमें क्या होगा कि जो आपका पूरा सपोज एरिया है, आपने इस एरिया को अलग कर दिया और पूरा Forestry की ब्लॉक प्लांटेशन यहाँ की, इसे क्या किया आपने यहाँ ब्लॉक प्लांटेशन कर दी, इसमें एग्रीकल्चर क्रॉप ले रहा है और इसमें ट्री क्रॉप है। मीन्स फार्म Forestry में वो Forestry आती है जिसमें ब्लॉक प्लांटेशन करते हैं, वहाँ एग्रीकल्चर क्रॉप के साथ इंटरमिंगल क्रॉपें नहीं होती, एक दूसरे में घुसी नहीं होती वो। तो इस टाइप की डेफिनेशन तो अलग अलग व्यू है, लेकिन बेसिकली जो मेरी अभी तक के पिछले आठ दस साल का जो एक्सपीरियंस है उसमें यही है कि दोनों में कोई खास फर्क नहीं है।
इसके साथ दूसरी जो Forestry आती है वो आती है अपनी रिक्रिएशनल Forestry. तो इन्हें एक एक करके अपन पढ़ लेते हैं। तो पहली अपनी जो फार्म Forestry थी उसका मतलब था कि आप प्लांट को फार्म पे लगा रहे हो। अब चाहे आप ऐसे इंटरक्रॉप करके लगा सकते हो या इस टाइप की कोई ब्लॉक प्लांटेशन करके, तो दोनों ही व्यू है, अपन को दोनों ही लेके चल लेते हैं, जिससे काम आएगा, कहीं किसी ना किसी चीज़ तो काम हो ही जाएगा। तो फार्म Forestry आपको समझ में आ गया कि फार्म पे फॉरेस्ट लगा देना। ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी कि हम क्यों लगा रहे हैं, सीधी सी पर्पज है फार्मर की इनकम डबल करनी है। उसको फार्मर को क्या चाहिए, फ्यूल वुड चाहिए, टिम्बर चाहिए, कुछ क्रॉप ऐसी चाहिए कि वो सीधे सीधा बेच दे। तो इस टाइप की जैसे लीफ फुटर वगैरह है, ग्रीन है, तो जो उसकी फार्मर की रिक्वायरमेंट है उन्हें प्रोवाइड हो जाए। दूसरा जो बड़े फार्मर है, जैसे कि ये है जो कॉफ़ी, ये है टी है, तो टी प्लांटेशन में बीच में उनको शैडो के लिए हमने ये बीच में एलेंथस एक्सेल्सा, एलेंथस एक्सेल्सा की प्लांटेशन कर देते हैं। तो इस टाइप की जो हमने प्लांटेशन कर रखे हैं, तो पर्पज वही है, तो ये भी उसी में आ जाती है फार्म Forestry में। अब यहाँ पर अगर अपना क्वेश्चन बनता है तो वो क्या होगा कि फार्म Forestry में हम कौन-कौन सी स्पीसीज यूज करते हैं और सबसे पहले इंडिया में कहाँ हुए। तो फार्म Forestry यानी कि Social Forestry इंडिया में जो सबसे पहले स्टार्ट की वो की गुजरात ने, सत्तर के ज़माने में की गई। तो फर्स्ट इंडियन स्टेट था और ये कई बार पूछा जा चुका है कि फर्स्ट इंडियन स्टेट जिसने Social Forestry स्टार्ट की वो कौन है, तो वो अपना है गुजरात। स्पीसीज की बात की जाए तो नॉर्थ इंडिया वाला कोई बाहर से लेके नहीं आएगा, जो उसके आसपास पेड़ उगते हैं उन्हीं को लगाएगा। तो ऑब्वियसली अपने पास क्या होगा, यानी कि या तो यूकेलिप्टस पॉपुलर होंगे ये, क्योंकि मार्केट डिमांड अच्छी है तो सोच लेते हैं लग जाएगा दस पंद्रह साल बाद कुछ तो देख ही जाएगा। या फिर जैसे बबूल नीम जैसे पेड़ हैं जो खुद ही अपने आप उग जाते हैं वहाँ पर, या फिर कुछ लोग बम्बू लगा लेते हैं, खासकर जैसे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में चले जाओगे तो वो बम्बू वगैरह लगा लेंगे। अब फार्म Forestry के बाद दूसरी अपनी Forestry आ जाती है उन चार में, दूसरी है Social Forestry में रिक्रिएशनल Forestry. रिक्रिएशनल का मतलब एस्थेटिक पर्पज है, मतलब आप कहीं पे सुंदरता वगैरह बढ़ा रहे हो उसके लिए। अब रिक्रिएशनल Forestry कहाँ हो गई, जैसे कभी-कभी आपने सिटियों में कर देते हैं, या आप कभी किसी नेशनल पार्क है, जैसे ये कान्हा नेशनल पार्क है एमपी में, जब आप उसमें एंटर करोगे तो उसका जो रोड है, नेशनल पार्क तो काफ़ी अंदर है, जो ऑफिस वगैरह है वो आप काफ़ी अंदर है, जब आप इसमें एंटर कर देते हो, इसका एरिया जब स्टार्ट होता है पार्क का, तो उन्होंने दोनों साइड काफ़ी अच्छी खासी फ्लावरिंग कर रखी है, फ्लावरिंग वाले पेड़ लगा रखे हैं। तो इस टाइप की जो कर रखे क्या है, रिक्रिएशनल, जो अच्छा लगे। अब जैसे मैंने फ्लावरिंग बोला तो इसमें कौन से पेड़ यूज किए जाएंगे, आपने ज़्यादातर देखा होगा कि अशोक के पेड़ लगे होते हैं। अशोक का साइंटिफिक नेम है सराका इंडिका, नाम याद रखना है। और इसकी फैमिली है फैबेसी। फैबेसी क्या है, धीरे धीरे करके अपन फैमिली में पढ़ लेंगे इसे, इंडियन ट्री स्पीसीज आएगा ना उसमें से पढ़ लेंगे। बस आप इतना याद रखो कि अशोक की है फैबेसी, और इसी फैमिली का है डिलोनेक्स रेजिया, गुलमोहर बोलते हैं इसे, इसकी भी फैमिली है फैबेसी। ये पेपिलियोनेसी का प्लांट है, ये भी याद रखें। इसकी साइंटिफिक नेम और कॉमन नेम याद रखना और फैमिली।
तो गुलमोहर यानी कि डिलोनेक्स रेजिया और सराका इंडिका दोनों को अक्सर अपन रिक्रिएशनल में यूज कर लेते हैं। तीसरा अपना जो प्लांट है वो है एक्सटेंशन। तीसरा अपना जो पार्ट है वो है एक्सटेंशन Forestry. एक्सटेंशन का मतलब एक्सटेंड करना, कोई किसी का एक्सटेंशन है मतलब वो उसका एक पार्ट है जो लंबा हो गया कहीं बाहर चला गया। जैसे आपका जो बॉडी है, बॉडी से जब ट्यूमर हो जाता है तो वो बाहर निकल आता है ट्यूमर, तो ये आपका क्या हो गया एक्सटेंशन। तो एक्सटेंशन Forestry में क्या है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर होता है। जैसे यूपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपने देख सुना होगा, यूपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्या करता है कि जो रोड है यूपी के, उनके सराउंडिंग की जो एरिया होती है उसमें यूकेलिप्टस की और डलबर्जिया सित्सु की प्लांटेशन कर देता है। पूरी की पूरी ज़मीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही हैंडल करता रहता है। तो ये क्या है एक्सटेंशन Forestry रोड साइड के में। या पंजाब में वो कैनाल जो है उनके किनारे कर देती है, यूपी में भी कैनाल के साइड में प्लांटेशन है। तो ये क्या है एक्सटेंशन Forestry. एक चौथा और आ जाती है वो है अर्बन Forestry. आजकल काफ़ी फेमस है अर्बन Forestry, क्योंकि जो सिटी है उनके साथ है पॉल्यूशन के इशू, जैसे कि दिल्ली पॉल्यूशन का इशू है। तो यहाँ पॉल्यूशन इशू को सॉल्व करने के लिए क्या किया गया, सिटी में ही फॉरेस्ट बनाया जाए। जैसे सैन फ्रांसिस्को वगैरह में इस टाइप के जो पार्क बना रखे हैं सिटी के बीच में, या अपने यहाँ जो गुरुग्राम है वहाँ पर सिटी फॉरेस्ट बन रखा है सिटी के बीच में, जहाँ से लोग घूम सकें और कहीं ना कहीं सिटी का जो पॉल्यूशन है उसे थोड़ा कम किया जा सके। अब इसके क्या इंपॉर्टेंस है इसे पढ़ लेना, कोई बताने वाली बात ऐसा है नहीं इसमें। तो अर्बन Forestry आपको समझ में आ जाएगा। तो अपने जो चार पिलर थे, कौन से, सोशल, Social Forestry के चार पिलर थे, farm forestry, extension forestry, recreational और अर्बन। ये चार Forestry आपको समझ में आ गए। इनके अलावा तीन टर्म कभी-कभी और आ जाते हैं। एक है एनवायरमेंटल Forestry है, कम्युनिटी Forestry और रिस्टोरेशन Forestry है। देखो एनवायरमेंटल Forestry का मतलब है आप जो Forestry एक्टिविटी कर रहे हो, यानी कि फॉरेस्ट एक्टिविटी कर रहे हो, पर्पज है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को कम करने के लिए। कहाँ कर सकते हो, जैसे इंडस्ट्रियल बफर जोन है, इंडस्ट्री के आसपास का बफर जोन है, तो ये एनवायरमेंटल Forestry आ गया। दूसरा कम्युनिटी Forestry क्या है कि जैसे हम Social Forestry को हमने फार्म Forestry न करके कोई गांव था, विलेज थी, पंचायत था, तो पंचायत की ज़मीन पे करवा दी। तो जो पंचायत की ज़मीन पे Forestry हो रही है उसे बोलते हैं हम कम्युनिटी Forestry, यानी कि फार्म कम्युनिटी Forestry, जहाँ कम्युनिटी ही लगाएगी, कम्युनिटी की ओनरशिप है वही लगा रही है और वही उसे कंज्यूम कर जाएगी। और रिफॉरेस्टेशन के लिए एरिया के लिए काम कर रहे हैं तो उसे बोलते हैं अपन रिफॉरेस्टेशन एक्टिविटी। इसके बाद Social Forestry पे कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि आपके स्टेट में कब हुआ, तो जैसे राजस्थान है तो ये हरियाणा, राजस्थान, गुजरात वालों का है, तो राजस्थान में अपने यहाँ 85 से Social Forestry प्रोग्राम स्टार्ट हुए थे। तो पहला जो था वर्ल्ड बैंक और यूएस एड, ये यूएस एड है तो ये वर्ल्ड बैंक है, इनके सपोर्ट से 1985 में शुरू किया गया था फर्स्ट टाइम। तो बस ये याद रख लेना कि राजस्थान में Social Forestry जो प्रोग्राम है वो 1985 में फर्स्ट टाइम हुआ।
एक बार गूगल सर्च कर लेना कि राजस्थान की क्या कोई स्टेट स्टेट की Social forestry पॉलिसी है, अगर है तो उसकी डेट याद रख लेना कि कब ये आई, क्योंकि ये अपने लिए काम का हो सकता है। अब यहाँ Social forestry की जो बेसिक थीम थी वो तो समझ में आ गया। Social forestry के अंदर क्या है कि डिफरेंट एरिया में हम थोड़ी प्लांटेशन वर्क कर देते हैं, जैसे कि मतलब बता चुका हूँ मैं आपको, बस उन्हीं को एक समराइज फॉर्म है। जैसे कि अपन कोई इंडस्ट्री के आसपास जो बफर जोन कर रहे हैं, रेलवे लाइन के आसपास कर रहे हैं, कैनाल बैंक मतलब जो कैनाल है उनके साथ कर रहे हैं, या रोड साइड कर रहे हैं, या टैंक के बेड में कर रहे हैं। तो ये प्लांटेशन इन एक बार देख लेते हैं, खासकर एक एक करके पढ़ेंगे, ज़्यादा चीज़ें नहीं है, बस सिंपल सिंपल सी समझ लेना है, क्योंकि इन पर भी क्वेश्चन आए हुए हैं। पहला है जैसे कि रेलवे लाइन है, तो रेलवे लाइन के आसपास जो हम प्लांटेशन करते हैं इस टाइप की, उसके पीछे रीजन यही होता है कि प्लांटेशन जब एक तो ये लोग इनक्रोच कर लेते हैं साइड वाले, तो अगर प्लांटेशन है तो रेलवे वालों को पता है कि यहाँ तक अपने पेड़ हैं तो ये इनक्रोच नहीं कर पाते हैं। दूसरा, जब प्लांटेशन डेंस हो जाएगी तो वाइल्ड लाइफ वगैरह वो नहीं घुस पाते हैं यहाँ पर। तीसरा, अगर राजस्थान जैसे एरिया में शिफ्टिंग जो सैंड ड्यून की इशू है वो भी रोक लेते हैं ये प्लांट के, तो ये चीज़ें यहाँ चलती रहती हैं। और खासकर एक दिक्कत और है सर्दी गर्मी की, गर्मियों में जो रेल की पटरियाँ वो फैल जाती हैं, सर्दियों में सिकुड़ जाती हैं, तो अगर पेड़ लगे हैं तो सर्दी गर्मी का इफेक्ट कम पड़ेगा, तो रेल की पटरियों के टूटने का डर कम रहता है। तो ये वजह है कि हम वहाँ पर प्लांटेशन कर देते हैं। लेकिन अब दूसरा मुद्दा मुद्दा आता है इसकी ओरिएंटेशन का, कि प्लांटेशन तो कर दी लेकिन कैसे करेंगे। तो हम जो पेड़ लगाते हैं वो ऐसे लगाते हैं जिनमें फाइबर बहुत अच्छे हों, जिससे कि ये टूटे ना, खासकर अगर थोड़ी बहुत आंधी तूफान हो गई, नहीं तो पता पड़ा कि आंधी तूफान आई, पेड़ टूट गया, रेल फिर रुक गई। दूसरा, पेड़ों को जो लगाते हैं, जैसे ये तो पेड़ बहुत पास में आ गया, ये जंगल में से, ये नहीं होना चाहिए। रेलवे जो ट्रैक है उससे लगभग 7.5 मीटर पे हम पेड़ को रखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो पेड़ है उनकी हाइट कितनी है, लगभग 15 मीटर इंडियन पेड़ की। तो अगर ये कहीं बीच से टूटा तो टूट के अगर ये गिरा भी तो ये यहाँ तक ही आ पाएगा, तो ये लगभग 7.5 मीटर के अंदर अंदर आ जाएगा, तो ये रेलवे ट्रैक पे नहीं आ पाएगा। तो ये सोच के बोला गया कि हमारे जो प्लांटेशन है वो कम से कम 7.5 मीटर लंबी हो ट्रैक से। दूसरा जो आप स्पीसीज लगा वो विंड फार्म हो, मतलब ऐसा नहीं कि हवा चली और वो टूटने के लिए खड़ा हुआ। इस पे अगर आप ये बात करा जाए कि कौन सी प्लांटेशन आप रेलवे ट्रैक पर लगाओगे, तो कोई याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर याद हो जाए तो ठीक है, नहीं हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा, अपन कैनाल बैंक के साथ करते हैं, क्योंकि इनके साथ इशू होती है कि जो कैनाल्स हैं ये अक्सर फूट जाती हैं, तो इनकी क्योंकि मिट्टी लूज हो जाती है, तो हम चाहते हैं कि यहाँ अगर प्लांटेशन वर्क कर दें तो पेड़ों की जो रूट्स हैं वो उनकी मिट्टी को पकड़ के रखेंगी मजबूती के साथ। तो कैनाल की जो लेवीज हैं, लेवीज बोलते हैं जो इनकी साइड की दीवारें जो होती हैं उनको, तो लेवीज जो हैं वो स्ट्रांग बनी रहेंगी। दूसरा, ये आपने देखा होगा कि किनारे किनारे रोड डाल दी जाती है, वो मोटी एक बेल्ट सी, तो वो भी यूज हो जाती है।
तो अब ट्रैवलर जो होंगे तो एक तो जैसे कि बोला कि साइड वाले इनक्रोच नहीं कर पाएंगे इस बेल्ट से, जैसे कि ये दिख रही है बेल्ट या इधर जो बेल्ट दिख रही है, तो इनक्रोचमेंट से रुक जाते हैं फार्मर के से। जो ट्रैवलर्स हैं उनको भी कंफर्ट हो जाता है। और एनिमल वाइल्ड लाइफ वगैरह प्रोटेक्शन, कार्बन सिंक, ये तो खाली पीली की चीज़ें चलती रहती हैं। मेन मुद्दा है अपनी लेवीज ना टूटे। अब यहाँ पर भी ओरिएंटेशन वही रहेगा। पेड़ कौन से लगाएंगे? हाँ एक बात और है, यहाँ पर जो पेड़ लगाते हैं वो अपन, क्योंकि यहाँ ज़्यादा कोई इशू नहीं है तो यहाँ ऐसे लगा देंगे, पहली रो, दूसरी रो, तीन, तो ऐसी तीन चार रो में लगा देते हैं। पहली रो जैसे दो मीटर, तीन मीटर या पाँच मीटर इनके बीच में स्पेसिंग कर सकते हैं, जैसी भी आपको करना है। अब बात करते हैं स्पीसीज की, तो यहाँ पर जो स्पीसीज लगाएंगे वो पॉसिबल है कि ऐसी स्पीसीज हो जो वाटर को आसानी से एब्जॉर्ब कर सके, मतलब वाटर में ज़्यादा वाटर लॉगिंग के टाइम पे उसमें इशू ना आए। तो वो कौन सी है, जैसे कि डलबर्जिया सिस्सू है, यूकेलिप्टस है, ये आराम से लग जाते हैं। या साउथ इंडिया में तंजौर वाले रीजन में टीक भी लगा लेते हैं। तो ये स्पीसीज है। बस ये दो स्पीसीज याद रख लेना, ये हाइट साढ़े सात मीटर डिस्टेंस याद रख लेना और पर्पज है वो काम हो जाता है। एक मुद्दा आता है अपना, थर्ड मुद्दा है वो है जो टैंक बेड है उस पर, जो अपने नदी नाले तालाब हैं इनके किनारे पेड़ों को लगा देते हैं, जिससे क्या है कि ये पत्तियां झाड़ेंगे, पत्तियां नदी में गिरेंगी, नदियों में गिर के जो मछलियां हैं वो खा लेंगी। तो इस टाइप से न मछलियों को फूड मिल जाता है और वह पूरा इकोसिस्टम मेंटेन हो जाता है। तो जो टैंक बेड प्लांटेशन है उसमें भी ये कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो तुम लगाओगे वो ऑब्वियसली ऐसे पेड़ लगेंगे जो वाटर लॉगिंग में भी अपने आप को बचा लें। खासकर यहाँ अकेसिया निलोटिका को नाम याद रखना, ये कई बार पूछा जा चुका है कि acacia nilotica tank bed plantation में यूज करते हैं। और लास्ट अपना आएगा रोड साइड प्लांटेशन, क्योंकि ज़्यादा की डिटेल की स्टडी है नहीं, तो इन्हें हम रोड साइड के में कर रहे होते हैं। इसमें एक तो क्वेश्चन अपना स्पेसिंग से आ जाता है, दूसरा पर्पज क्या है वो आप सीधी सीधी सी बात होते हैं। यूजुअली देखा जाए तो एक तो अपन यूकेलिप्टस यूज करते हैं, ठीक, क्योंकि देखो रोड साइड में अपन ऐसे कोई भी पेड़ नहीं करेंगे जो कांटा हो, जिसमें भी कांटे होंगे वो अपने व्हीकल को पंचर कर देंगे। तो यहाँ पर सिंपल वाले लगाएंगे, जैसे कि मैंगो वगैरह लगा देंगे, एलनस वगैरह लगाएंगे, आइलेंथस एक्सेलसा लगा देंगे और यूकेलिप्टस वगैरह पॉपुलर लगा देते हैं। यहाँ पर जितने भी हैं ये सबको याद रख लो। कभी-कभी बकैती में क्वेश्चन और भी आ जाते हैं, कई बार जैसे M P P S C 2014 में क्वेश्चन आया था, उसके चार ऑप्शन में तीन ऐसे थे जो लगाए जा सकते हैं। अब आपसे पूछा था कि कौन सा लगाया जा सकता है, तो क्या करोगे? कुछ नहीं है, उनमें जो अच्छा लगे वो लगा दो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को बाद में डिलीट ही होना होता है। अब इसमें Social Forestry वाले पार्ट में अगर कुछ इशू रहा है, कोई कंफ्यूजन रहा है तो आप पूछ लेना। इसके बाद अपना अगला आएगा एग्रो Forestry वाला, इसके बाद वाटर शेड, और ये अपना सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा।